ओम शांति। 1971 की अव्यक्त मुरली की श्रृंखला में ये मुरली है बीस पाँच उन्नीस सौ इकहत्तर ट्वेंटी ऑफ मई 1971। इस मुरली का शीर्षक है विधाता वरदातापन की स्टेज। विधाता और वरदातापन की स्टेज। तो आज बाप दादा हम बच्चों से कहते हैं, हम डायमंड हॉल की सभा में बैठे हैं, बाबा हम बच्चों को मुरली सुना रहे हैं। तो आज बाप दादा हम बच्चों से क्या कहते हैं, हम बाबा के समक्ष बैठे हैं, बाबा को इन ज्ञान रत्नों से स्वयं को भर रहे हैं। तो आज बाप दादा बच्चों से कहते हैं, विधाता और वरदाता ये दोनों ही गुण अपने में अनुभव करते हो। विधाता और वरदाता ये दोनों ही गुण अपने में अनुभव करते हो। जैसे बाप विधाता भी है और वरदाता भी है, वैसे ही अपने को भी दोनों ही प्राप्ति स्वरूप समझते हो। बाबा कहते हैं बाबा विधाता भी है और वरदाता भी है, तो दोनों ही अपने को प्राप्ति स्वरूप समझते हो। जितना जितना वरदाता बनेंगे उतना ही वरदाता बन वरदान देने की शक्ति बढ़ती जाएगी। जितना जितना वरदाता बनेंगे उतना उतना वरदाता बन वरदान देने की शक्ति बढ़ती जाएगी। तो दोनों ही अनुभव होते हैं, बा अभी सिर्फ विधाता का पार्ट है, अंत में वरदाता का पार्ट होगा। क्या समझते हो? बाबा बच्चों से पूछ रहे हैं क्या समझते हो? बाबा के सामने जो बच्चे बैठे हैं तो हमने हमेशा इमेजिन करना है कि बाबा के सामने उस टाइम पर हम भी बैठे हैं। तो बाबा हमसे पूछ रहे हैं क्या समझते हो? बाबा ने हमसे क्वेश्चन किया। अब अपने मन में इस आंसर ढूंढें कि क्या समझते हो, विधाता का पार्ट है या अंत में वरदाता का पार्ट होगा, क्या समझते हो? तो कोई ना कोई पार्ट अभी चल रहे हैं। किसी ने कहा बाबा दोनों पार्ट अभी चल रहे हैं, कोई ने कहा बाबा एक पार्ट चल रहा है। तो वरदान किन आत्माओं को देते हैं? बाबा कहते हैं वरदान किन आत्माओं को देते हो और वरदाता किसके लिए बनते हो? एक होता है नॉलेज को देना, दूसरा है वरदान रूप में देना। तो विधाता हो या वरदाता हो, किन्हों को वरदान देती हो? विधाता अर्थात ज्ञान देने वाले तो बनते ही हो। बाबा कहते हैं विधाता अर्थात ज्ञान देने वाले तो बनते ही हो, लेकिन कहाँ विधाता के साथ साथ वरदाता भी बनना पड़ता है। कहाँ विधाता के साथ साथ वरदाता भी बनना पड़ता है। वह कब? जब कोई ऐसी आत्मा हिम्मतहीन, निर्बल लेकिन इच्छुक होती है, चाहना होती है कि हम कुछ प्राप्ति करें, ऐसी आत्माओं के लिए ज्ञानदाता बनने के साथ साथ आप विशेष रूप से उस आत्मा को बल देने के लिए शुभ भावना रखते हो, जो निर्बल है लेकिन हिम्मतहीन है, लेकिन फिर भी ज्ञान के लिए इच्छुक है। तो बाबा कहते हैं उसके लिए क्या करते हो आप? शुभ भावना रखते हो। ज्ञानदाता बन के बनने के साथ साथ उसकी आत्मा को बल देने के लिए शुभ भावना रखते हो, बस शुभ चिंतक बनते हो। तो विधाता के साथ साथ वरदाता भी बनते हो। विधाता अर्थात ज्ञान देने वाले, बाबा ने कहा विधाता अर्थात ज्ञान देने वाले, विधाता के साथ साथ वरदाता भी बनना पड़ता है। एक्स्ट्रा बल अपनी तरफ से, एक्स्ट्रा बल बाबा कहते हैं एक्स्ट्रा बल अपनी तरफ से उसको वरदान के रूप में देते हो। तो वरदान भी देना होता है, दाता भी बनना होता है, इसीलिए दोनों ही हो। ये अनुभव कब किया है कि ज्ञान भी देते हो और किसी को वरदाता भी, वरदाता भी बनते हो, उसके लिए शुभ भावना भी रखते हो। अगर उसमें कमज़ोर है आत्मा या उसके अंदर शक्ति नहीं है तो उसके लिए शुभ भावना भी, शुभ चिंतक भी रखते हो, तो वरदाता भी बनते हो। तो बाबा कहते हैं दोनों अनुभव किए हैं। भक्ति मार्ग में साक्षात्कार द्वारा वरदान प्राप्त होता है, क्योंकि वह आत्माएं इतनी निर्बल होती हैं जो ज्ञान धारण नहीं कर सकती, स्वयं पुरुषार्थी नहीं बन सकती, इसीलिए वरदान की इच्छा रखती हैं और वरदान रूप में उनको कुछ ना कुछ प्राप्ति होती है। इस रीति जो कमज़ोर आत्माएं आपके सामने आती हैं, जिन आत्माओं की इच्छा को देखकर तरस की, रहम की भावना आती है, रहम दिल बन अपनी सभी शक्ति की मदद दे उनको ऊंचा उठाना, ये है वरदान का रूप। और उनके ऊपर रहम आता है, उनके ऊपर तरस आता है, उससे आप अब उनको अपनी सभी शक्ति की मदद से उनको ऊंचा उठाना, ये है वरदान का रूप। अभी बताओ दोनों ही हो गए या एक, दोनों ही हो या एक हो। कोई आत्माओं के प्रति आप लोगों के विशेष प्रोग्राम भी रखने पड़ते हैं, क्योंकि अपनी शक्ति से वह धारणा नहीं कर पाते हैं। तो शक्ति का वरदान देने वाली शिव शक्तियां हो। बाबा कहते हैं कोई को अपनी शक्ति से वह धारणा नहीं कर पाते तो आपको शक्ति का भी वरदान भी देना होता है। तो बाबा कहते हैं शक्ति का वरदान देने वाली शिव शक्तियां हो। इसीलिए सुनाया है अभी ज़्यादा सर्विस चलनी है नॉलेज के विधातापन की। अंत में नॉलेज देने की सर्विस कम हो जाएगी, वरदान देने की सर्विस ज़्यादा होगी। इसीलिए अंत के समय वरदान देने वाली आत्माओं में वही संस्कार मर्ज हो जाएंगे।
अंत में, अंत के समय वरदान देने वाली आत्माओं में वही संस्कार मर्ज हो जाएँगे। तो बाबा ने कहा अंत में नॉलेज वाली जो विधाता वाली आपकी है सर्विस वो कम हो जाएगी, वरदान देने वाली सर्विस ज़्यादा बचेगी, क्योंकि शक्तियों की कमी हो जाएगी लोगों के पास, कमज़ोर हो जाएँगी आत्माएँ, तो उसमें वरदाता बन आपको शक्तियों का दान देना होगा। तो बाबा कहते हैं इसीलिए अंत के समय वरदान देने वाली आत्माओं में वही संस्कार मर्ज हो जाएँगे और वही मर्ज हुए संस्कार द्वापर में भक्त के रूप में इमर्ज होंगे। तो अभी नॉलेज अर्थात ज्ञान के दाता की सर्विस है, फिर वरदाता की होगी, समझा? फिर इतना समय ही नहीं होगा, ना आत्मा में शक्ति होगी, इसीलिए वरदाता वन वरदान देने की सर्विस होगी। अभी यह सर्विस कम करते हो, फिर ज़्यादा करनी होगी। अभी बारिश बनाने की सर्विस है, फिर होगी सिर्फ प्रजा बनाने की सर्विस। अभी बारिश बनाने की सर्विस है, फिर प्रजा बनाने की सर्विस होगी। कहाँ पर प्रजा बनानी है? सतयुग में राज्य करना है तो प्रजा बनानी है ना, सतयुग में शासन करना है तो अगर सतयुग में राजा बनना है तो प्रजा यहीं से बनाने की सर्विस करनी है। परंतु थोड़े समय में इतनी प्रजा बनाने के लिए वरदाता मूर्त बनने के लिए मुख्य क्या टेंशन रखना पड़े। वरदाता मूर्त बन थोड़े समय में अनेक आत्माओं को वरदान दे सकें, उसके लिए क्या करना पड़े? वरदाता बनने के लिए मुख्य पुरुषार्थ यही करना पड़े, बार बार जो भक्ति मार्ग में गायन किया है कि बारी जाऊँ। बाबा ने कहा वरदाता बनने के लिए मुख्य पुरुषार्थ क्या करना पड़े कि जो भक्ति मार्ग में गायन है बारी जाऊँ, ये गायन अगर प्रैक्टिकल में कर लो, जिसके ऊपर वारी जाते हो वह आपको भी सर्व वरदान देकर वरदाता मूर्त बना देते हैं। अब वारी किसके ऊपर जाऊँ? अपने शिव बाबा के ऊपर वारी जाऊँ, तो बाबा हमको वरदान देकर वरदाता मूर्त बना देते हैं। तो हर समय, हर कर्म में, हर संकल्प में ये सोचो कि बारी जाऊँ। हर कर्म, हर संकल्प में ये सोचो कि मैं बारी जाऊँ। किस पे बारी जाऊँ? अपने शिव पिता पर बारी जाऊँ। का जो वचन दिया था वह पालन कर रही हूँ। हर कर्म में ये सोचते रहो कि जो बारी जाऊँ का वचन बाबा को दिया था उसको मैं पालन कर रही हूँ। तो बाप वरदाता मूर्त है ना, आप सभी भी बाप समान वरदाता मूर्त बन जाते हो। तो इतनी चेकिंग करते हो, एक संकल्प भी किसके प्रति ना हो, जो भी संकल्प उठता है उसमें बाप के प्रति कुर्बान वारी जाने का रहस्य भरा हुआ हो। एक संकल्प भी किसी के लिए भी ना उत्पन्न हो। संकल्प उठे तो क्या उठे कि बाबा के ऊपर कुर्बान जाने, बाबा कहते कुर्बान जाने का रहस्य भरा हुआ हो।
ऐसी चेकिंग करते रहो, फिर माया समान करने का, माया सामना करने की साहस रख सकेगी। माया कहते हैं जब ऐसी चेकिंग करते रहोगे तो माया आपके सामना करने की, आपका सामना कर सकेगी, उसका साहस रख सकेगी, नहीं रख सकेगी। सामना करने का साहस नहीं रखेगी, लेकिन बार बार नमस्कार कर विदाई लेगी, क्योंकि वो आपका संकल्प क्या है, मैं तो वारी जाऊं। किस पे वारी जाऊं? स्वयं शिव पिता परमात्मा पर वारी जाऊं। तो ऐसा बनने के लिए इतनी चेकिंग रही चाहिए। दूसरी बात, वरदाता मूर्त वरदानी मूर्त बनने के लिए सर्व शक्तियों को अपने में देखना चाहिए कि कितना स्टॉक जमा किया है जो दूसरे को दे सकूं। अगर जमा ही नहीं किया होगा तो दूसरे को देंगे क्या? तो वरदानी मूर्त बनने के लिए सर्व शक्तियों को अपने में इतना जमा करना पड़े जो दूसरों को दे सकें। वरदानी मूर्त बनने के लिए सर्व शक्तियों को अपने में इतना जमा करना पड़े जो दूसरे को दे सकें। इतना जमा का खाता है, बाबा कहते हैं इतना जमा का खाता है, जमा किया है कुछ, ये कमाया और खाया, ये रिजल्ट है। एक होता है कमाया और खाया, दूसरा होता है जमा करना, तीसरा होता है जो इतना भी नहीं कमा सकते जो स्वयं को भी चला सके, दूसरे की मदद ले अपने को चलाना पड़ता है। तो तीसरी स्टेज बाद दूसरी स्टेज से पार हुए हो कि कमाया और खाया, कमाया और खाया, और पहली स्टेज है जमा करना। तो जमा किया है, बाबा ने कहा इतनी शक्तियाँ जमा की हैं कि जो शक्ति जमा करी फिर उसके बाद कुछ व्यर्थ संकल्प किया या फिर कुछ भी कर्म हुआ जिसकी वजह से वो कमाई ख़त्म हो गई, तो कमाया या खाया। तो रोज़ अपना बैंक बैलेंस देखते हो? बाबा पूछते हैं रोज़ अपना बैंक बैलेंस देखते हो? बहुत भिखारी भीख मांगने के लिए आएंगे, तो इतना ही जमा करना पड़े जो सभी को दे सको। जमा करना सीखे हो? कितना जमा किया है खाते से तो पता लग जाता है ना, अपना खाता देखा है? बाबा कहते हैं कई ऐसे भी होते हैं जो निकाल कर खाते जाते हैं, मालूम नहीं पड़ता है। फिर जब अचानक खाता देखते हैं तो समझते हैं ये क्या हो गया, ऐसे तो यहाँ होंगे ही नहीं। बाबा कहते हैं ऐसे तो यहाँ होंगे ही नहीं। अच्छा, जमा किए हुए खाते वाले का विशेष गुण कर्तव्य क्या दिखाई देगा? जिसने अपनी शक्तियों का स्टॉक जमा कर रखा है उसका बाबा कहते हैं विशेष गुण या कर्तव्य क्या दिखाई देगा? जिसके पास खजाना जमा होगा उसकी सूरत से एक तो वर्तमान और भविष्य अर्थात ईश्वरीय नशा, नारायणी नशा दिखाई देगा। जिसने जमा किया होगा उसकी सूरत से ईश्वरीय नशा, वो शिव बाबा के प्रेम के नशे में डूबा हुआ दिखाई देगा। दूसरा उसको नारायणी नशा रहेगा कि हम सतयुग में नारायण बनने जाएंगे। और उसके नैनों व मस्तक में सर्व आत्माओं को स्पष्ट अपना नशा दिखाई देगा।
उसके नैनों से, मस्तक से सर्वात्माओं को स्पष्ट अपना नशा दिखाई देगा। ये जमा होने वाले की निशानी दिखाई देगी। आज बाबा ने जमा होने वाले की निशानी दिखा दी। उनकी सूरत ही सर्विसेबल होगी, सूरत ही सर्विस करती रहेगी। जिसके पास जास्ती अथवा कम जमा होता है, वह भी उनकी सूरत से दिखाई देता है। बाबा कहते हैं जिसके पास जास्ती अथवा कम जमा होता है वो भी उसकी सूरत से दिखाई देता है। तो जमा किए हुए की सूरत व मूरत से मालूम पड़ जाता है। जैसे जड़ चित्र बनाते हैं उसमें भी कई ऐसे चिन्ह दिखाते हैं जो उन जड़ चिन्हों से अनुभव होता है। वह बोलते तो नहीं है, बाबा कहते हैं जड़ चित्र जो बनाते हैं, जो चित्र बनाते हैं देवताओं के, वो ऐसे चिन्ह दिखाते हैं कि उन जड़ चित्रों से अनुभव होता है। वह बोलते तो नहीं है लेकिन सूरत से व मूरत से अनुभव होता है उन मूर्तियों को देखकर। वैसे ही आपकी ये सूरत हर संकल्प, हर कर्म को स्पष्ट करेगी। आपकी सूरत आपके हर संकल्प, आपके हर कर्म को स्पष्ट करेगी। तो अपने आप को ऐसा चेक करो कि मेरी सूरत से कोई भी आत्मा को नशा व निशाना दिखाई देता है। जैसे कोई ऊंच कुल का बच्चा होता है, वह भल गरीब बन जाए लेकिन उसकी झलक और फलक दिखाती है कि ये ऐसे ऊंच कुल का है। बाबा कहते हैं कोई ऊंच कुल का बच्चा होता है, वह भले ही गरीब बन जाए, बाद में भल गरीब बन जाए या कहीं खो जाए तो किसी गरीब के चला जाए, लेकिन उसकी झलक और फलक दिखाती है किसी ऊंच कुल का है। उसके संस्कार दिखते हैं कि किसी ऊंच कुल का है, उसकी बुद्धि से दिखाई पड़ता है किसी ऊंच कुल का है। वैसे ही जो सदैव खजाने से संपन्न होगा उसकी सूरत से कभी छिप नहीं सकता। आपके पास दर्पण है? बाबा पूछते हैं आपके पास दर्पण है? सदैव साथ रखते हो? हर समय दर्पण देखते रहते हो? कई ऐसे भी होते हैं जिसको बार बार दर्पण देखने की भी आवश्यकता नहीं होती। तो आप सेकंड सेकंड देखते हो, देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। आप सेकंड सेकंड देखते हो या देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। तो बाबा कहते हैं जब तक अपनी चेकिंग का नेचुरल अभ्यास हो जाए तब तक बार बार चेकिंग करनी पड़ती है। धीरे धीरे फिर ऐसे बन जाएंगे जो बार बार देखने को दरकार ही नहीं पड़ेगी। दर्पण माना ज्ञान दर्पण, अपने मन के दर्पण में देखना है कि हम कितना जो बाबा बताते हैं उस स्वरूप बने हैं, क्या वो स्वरूप बना है हमारा, हमारा हर संकल्प हर कर्म बाबा के अनुसार बना है कि नहीं बना है। तो ये चेक करते रहना है मन रूपी दर्पण में, बाहरी दर्पण में नहीं, मन रूपी दर्पण में चेक करते रहना है। तो बाबा कहते बार बार फिर देखने की दरकार नहीं बन जाएगी। जब आप एक बार अच्छे से नेचुरल अभ्यास बन जाएगा चेकिंग का, फिर बार बार देखने की दरकार नहीं पड़ेगी। सदैव सजे सजाए ही रहेंगे। जब तक ये सदैव सजे सजाए रहने की आदत पड़ जाए तब तक बार बार अपने को देखना और बनाना पड़ता है।
जब दो चार बार देख लिया कि जब माया किसी भी प्रकार से, किसी भी रीत से मेरे श्रृंगार को बिगाड़ नहीं सकती, फिर बार बार देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर तो अपना साक्षात्कार दूसरे के द्वारा भी आपको होता रहेगा। दूसरे स्वयं वर्णन करेंगे, गुणगान करेंगे। दूसरे स्वयं वर्णन करेंगे, गुणगान करेंगे। फिर बाबा कहते हैं, सभी विजयी रत्न हो ना? विजयी रत्न तो हो, लेकिन विजय की माला कितनी अपने गले में डाली है, वह भी देखना पड़े। ये विजय की माला दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती है तो बढ़ रही है और कहाँ तक बढ़ी है ये भी देखना पड़े। जब माला लंबी होती है तो फिर क्या करते हो? डबल करके डालते हैं, जिससे सारा श्रृंगार सुंदर बन जाता है। तो इतनी बड़ी माला अपने गले में डाली है, ये भी चेक करो। आज के दिन मेरे विजय की माला में कितने विजय रत्न बढ़े। आज के दिन मेरे विजय की माला में कितने विजय के रत्न बढ़े। अच्छा, दृष्टि से बाबा कहते हैं दृष्टि से सृष्टि बदलती है, ये भी कहावत है। तो कैसी भी तमोगुणी रजोगुणी आत्माएँ आएँ, लेकिन आपकी सतोगुणी दृष्टि से उनकी सृष्टि, उनकी स्थिति बदल जाए, उनकी वृत्ति बदल जाए। वो किसी भी रूप में आपके सामने आए, कोई भी भाव लेके जाए, लेकिन आपकी दृष्टि से, सृष्टि से उसकी स्थिति बदल जाए, वृत्ति बदल जाए। आगे चलकर ये अनुभव बहुत आत्माएँ करेंगी। जैसे यादगार दिखाया हुआ है कि तीनों लोक का साक्षात्कार कराया, तो ये भी अभी गायन है। आप लोगों के सामने आने से दृष्टि द्वारा उन्हों को तीनों लोक तो क्या अपनी पूरी जीवन कहानी का मालूम पड़ जाएगा। जैसे शुरू में स्थापना के समय ज्ञान की सर्विस इतनी नहीं थी, नज़र से निहाल करते थे। जब स्थापना हुई थी तो बाबा कहते हैं ज्ञान की सर्विस इतनी नहीं चलती थी, लेकिन नज़र से निहाल कर देते थे। तो अंत में भी ज्ञान की सर्विस करने का मौका नहीं मिलेगा। जो आदि हुआ वही अंत में आप लोगों द्वारा चलना है। जैसे वृक्ष का पहले बीज प्रत्यक्ष रूप में होता है, बीज में वह बीज मर्ज हो जाता है, फिर अंत में वही बीज प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देता है। तो आप आदि आत्माओं में जो भी पहला फाउंडेशन पड़ा हुआ है वही सर्विस अंत में भी होनी है। बाबा कहते हैं आप आदि आत्माओं में जो भी पहला फाउंडेशन पड़ा हुआ है वही सर्विस अंत में भी होनी है। अच्छा, ये है हमारे बाबा की बीस पाँच उन्नीस सौ इकहत्तर की बहुत सुंदर मुरली, जिसमें बाबा विधाता वरदातापन की स्टेज के बारे में सब सर्वप्रथम बता रहे हैं। तो बाबा कहते हैं विधाता अर्थात ज्ञान देने वाली आत्मा तो बनते हो। विधाता बाबा किसको कहते हैं? जो ज्ञान देते हैं। आप जो भी ज्ञान बच्चों को सुनाते हैं, ब्राह्मणों को सुनाते हैं, तो बाबा कहते हैं ज्ञान देने वाली आत्मा तो बनते हो।
वरदाता भी बनते हो, दोनों चेक करना है, दोनों बनना है। तो बाबा कहते हैं वरदाता बनते हो, वरदाता जैसे कभी कभी ऐसा होता है आपके सामने ऐसी आत्माएँ आएंगी जो कमज़ोर हैं, जो ज्ञान सुनना तो चाहती हैं, ज्ञान धारण तो करना चाहती हैं, लेकिन उसमें इतनी शक्ति नहीं है कि वो धारण कर पाएँ, सुन पाएँ। तो ऐसी आत्माओं को आप क्या करते हो, अपने वरदातापन की स्टेज से शक्तियाँ शक्तियाँ देते हो। बाबा कहते हैं अपनी, आपने अगर आपके पास जमा शक्ति का स्टॉक है तो आप शक्तियों से उनको बल देते हो, मजबूत बनाते हो, शुभ भावना से अपने शुभ संकल्पों के द्वारा उस आत्मा को मजबूत करते हो। तो बाबा कहते हैं आपको दोनों ही देखना है, विधाता और वरदाता दोनों ही बनना है, ये चेक करते रहना है। दूसरी चीज़ बाबा कहते हैं लास्ट में क्या होगा, आपकी वरदातापन की स्टेज ज़्यादा चलेगी। क्योंकि वरदातापन की स्टेज इसलिए चलेगी क्योंकि ज्ञान देने का इतना समय नहीं होगा, आप ज्ञान किसी को सुना नहीं पाओगे, आत्माओं की शक्तियाँ घटती जाएंगी। तो फिर आप अपने शुभ संकल्पों द्वारा, शुभ भावनाओं द्वारा ही उन आत्माओं का कल्याण कर सकते हो। तो लास्ट में आपकी वरदातापन की स्टेज ज़्यादा बढ़ेगी। तो बाबा कहते हैं दूस आपको हर संकल्प में, उसके बाद बाबा कहते हैं जैसे भक्ति मार्ग में गायन है कि वारी जाऊं, ऐसे ही जो आत्मा वरदातापन की स्टेज में होंगी उनको हर संकल्प हर कर्म में यही सोचो मैं बारी जाऊं, जो जो वचन मैंने बाबा को दिया था उसको मैं पालन कर रही हूँ, बारी जाऊं, माना बाबा पे कुर्बान जाऊं, हर संकल्प से हर कर्म से बाबा पे कुर्बान जाऊं। तो ये चेकिंग करते रहो तो माया आपका सामना करने का साहस नहीं करेगी। अभी क्या होता है, माया आ जाती है क्योंकि आप बाबा पे पूरी तरह से कुर्बान नहीं हो, हर संकल्प हर कर्म में कुर्बान नहीं हो। जहाँ माया देखती है कि बच्चा बाबा से दूर हुआ, बस यहीं पे अटैक शुरू कर दो। तो बाबा कहते हैं आपको बारी जाओ, ये ध्यान रखना है। उसके बाद बाबा कहते हैं अपना शक्ति स्वरूप आपने कितना, आप वरदानी मूर्त बनने के लिए आपको सर्व शक्तियों को अपने पास जमा करना पड़ेगा। तो कितना जमा किया है, कितना स्टॉक जमा किया है। अब बाबा पूछते हैं, बाबा कहते हैं तीन तरह के लोग होते हैं। एक तो कहते हैं जो स्टॉक जमा रखते हैं, दूसरे होते हैं कमाया और खाया, तीसरे किस तरीके के होते हैं। बाबा ने कहा लास्ट में क्या होता है, जो स्वयं को भी नहीं चला पाए, इतना कमाते हैं उनका इतना भी नहीं कमा सकते, वो खुद भी चलाएं, वो दूसरों पे डिपेंड होते हैं, कोई हमें दे तब हम चल पाएँ। तो बाबा ने कहा नहीं, दूसरी तीसरी स्टेज से पार हुए हो, स्टॉक जमा किया है। जब आपके पास स्टॉक होगा, जब आपके पास कोई चीज़ होगी तभी तो दूसरों को दे सकते हैं। तो आपके पास शक्तियाँ होंगी तभी आपके पास जब कमज़ोर आत्माएं आएंगी तभी तो आप उनको दे सकते हैं। तो बाबा ने कहा अपना स्टॉक जमा करना है।
जमा करना है। तो बाबा कहते हैं, आप निशानी भी बता रहे हैं, जिसके पास जमा होगा वो क्या होगा? उसकी सूरत में, उस जिसके पास जमा होगा स्टॉक, उसकी सूरत से ईश्वरीय नशा और नारायणी नशा दिखेगा। उसके नैनों से दिखेगा सब आत्माओं को उसके सूरत से ईश्वरीय नशा और नारायणी नशा, माना नारायणी नशा सतयुग का नशा, कि सतयुग में वो नारायण बनेगा, इसका नशा दिखाई देगा। बाद में बाबा कहते हैं विजय रत्न बने हो, विजय माला चेक करनी है कि विजय माला की में कितने विजय रत्न बने हैं। बाबा कहते हैं विजय माला में कितने विजय बने हैं। फिर लास्ट में बाबा कहते हैं अब लास्ट में क्या होगा, ज्ञान की सर्विस इतनी नहीं थी। किस चीज़ से निहाल करते थे? सिर्फ नज़रों से निहाल कर देते थे, दृष्टि देते थे और आत्माओं का कल्याण होता था, उनको साक्षात्कार होता था। तो लास्ट में भी आपकी दृष्टि की सर्विस चलेगी, लेकिन दृष्टि की सर्विस कब चलेगी? जब नैनों में स्वयं शिव को समाये रखेंगे, स्वयं शिव बाबा को समाये रखेंगे, तो फिर दृष्टि की सर्विस आपकी चलेगी। यह थी बाबा की बहुत सुंदर मुरली। आप सभी बाबा के बच्चों को बाबा की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को हम सभी बाबा के बच्चों की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। आपसे सभी से अनुरोध है कि बाबा की अव्यक्त मुरलियाँ सभी ब्राह्मण आत्माओं को शेयर करते रहें ताकि आत्माओं का कल्याण कर सकें। हमें सर्विस करनी है और हमारी सर्विस यही है कि हम ये 1100 बाबा की मुरली हैं, इनको हम जहाँ तक हो सके पहुँचाएँ और बाबा की इस सर्विस में योगदान दें, इस यज्ञ में योगदान दें। शेयर करने में बहुत टाइम नहीं लगता है, आप शेयर करेंगे तो ये बाबा की जो अव्यक्त मुरलियाँ जो बच्चे सीक्वेंस से नहीं सुन पाए हैं तो आप सीक्वेंस से 69 से 70, 71, 72 ऐसे सीक्वेंस से हम इन मुरलियों को सुनते चलेंगे। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।